गौ का महत्तु, इस सूत में और अगले शूत में गौ का महत्तु का वर्णन किया है, इस द्रिष्टी से ये दोनों सूतक मनन करने योग है, पहले ही मंत्र में कहा है कि मैं दान देता हूँ, ऐसा ही यजमान बोले, दान देने में संकोच ना हो, ना देने की और ना किसी प्रक और बिचार नहोंशंद्ह, उपकार करने का ही विचार मन में रहे। ब्रह्मन क्यों याचना करते हैं? ब्रह्मनों का घर एक गुरकुल होता है, वहाँ अनेक छात्र होते हैं उनका पोषण करना और उनको विद्या पढ़ाना उस ब्रह्मन का कर्तब होता है। यग याग करना भी उसका कर्तब है इस सब के लिए विद्वान ब्रहमणों की गो की आउशकता होती है। इस परोग कार और जगद उद्धार के कार्रे के लिए ब्रहमण लोग गो की प्रात्ना करते हैं और अन लोग उनको मांगने पर भी सतपात्र ब्रहमण देखकर गौद गौदान करते हैं गौदान तो ऐसे सतपात्र ब्रह्मण को श्यम करना चाहिए जो ऐसा नहीं करते परंतों मांगने पर भी नहीं देते उनसे ना समझते कि ये बड़ा सारवजनिक पाप होता है ब्रह्मणों को जिस राष्ट में मांगने की आउशक्ता होती है अर्थार्थ उनका सहायता की निउनता रहती है उस राष्ट में बड़ा पाप होता है क्योंकि सब ब्रह्मणों की बिद्या परचार से ही राष्ट में सांस्कृती और शमानेता इस्थिर रह सकती है इस तरह बिचार करने में बिदित हुआ कि ब्रह्मणों के मांगने पर भी ना देना क का भी अधिकारी नहीं है उस विशय में बेदन अस्पष्ट दान के अधिकारी ब्रहमण का जो लच्छन है बताया गया है सैकडू ब्रहमण लोग गव का याचना करते हैं परंत उनमें केवल बिद्वान को ही गव देनी चाहिए यह बेद का आदेश अदा अस्मृडिय रखने योग्य है जो चाहे सो ब्रहमण दान का अधिकारी नहीं है जो बिद्वान ब्रहमण होगा वही दान लेने का अधिकारी होगा यहां मगर रहते हैं जिनसे अपने लिए धन कमाने का ब्योशाय नहीं हो शकता जो की अपना जीवन ग्यान ब्रिद्धी के लिए लगाए हुए हैं जिनसे सत्संग में रहते हुए अनेक छाट कृत कृतक हो रहे हैं ऐसे सुयोग विद्वान को ही गव का दान देनी चाहिए यह आदेश सब दानों के लिए है और गव का दान के लिए बिशेश ही है यहाँ पाठकों को बिदित हुआ कि ऐसे सा ब्रहमन को ही गव पर अधिकार है और ऐसा ही अधिकार है यह बात देवों ने श्रयम कही है अता इसमें कोई किसी प्रकार का पक्षपात नहीं है मंत्र दो और तीन में ऐसे बिद्वान ब्रह्मणों को गो ना देनी की कैसी दुर्गती होती है, ये बात कही है, बिद्वान ब्रह्मण राष्ट में ना रहे तो ग्यान वृध्धी नहीं होगी और राष्ट में ग्यान ना रहा तो सब प्रकार की उन्नती होना अशंभो है, ये बात अ तुंगती है उसे ये रोग हो जाता है और वो मरता है इस लक्षण से ये रोग कौन सा है इसका पता आज कल के बैद भी लगा सकते हैं बैद और पशुड आत्तर की खोज करें छठे मंत्र में कहा है कि कई लोग गो के सरीर पर चिन्न करने की इच्छा से कान अथवा किसी अन्यभाग पर चिन्न करते हैं यह भी लोगों की परिपाटी बहुत बुरी हैं क्योंकि इससे भी गव को बड़े कलेश होते हैं गॉव को ऐसे कलेश देना योग नहीं है गौव को ऐसी उत्तमता से रखनी चाहिए कि उस गौ उत्तम गो रश देती है जो कि मनुशमातर के लिए हितकारी हो शकता है गौ की रक्षा कई लोग गौ के बाल काड़ते हैं ऐसा करना भी उचित नहीं है ऐसा साथवे मंत्र में कहा है आठवे मंत्र में गौ की रक्षा करने के शंबंद में एक बड़ी महत्पूर बात कही है गौालिये गौ को लेकर गोचर भूमी में जाते हैं और गौ को चरने के लिए छोड़ देते हैं और स्वयम इधर उधर भटकते रहते हैं ऐसी दसा में कव्वे गो के पीछे पढ़कर उनको सताते हैं ऐसा ना हो यह सूचना मंत्र आठ में है गौालिया गौ की योग पीडा तो नहीं होती इस विशए में शाउधानता रखी रगवनस में दिलीब राजा जैसी वसिष्ट की गोव की रख्चा करता था वैसी रख्चा हर एक गौरक्षा करें कोई जीवजंत गव को पीडा ने देवे ऐसी रख्चा करने वाले ही सुयोग गो रख्चा कहला गोबर और मूत्र, नवमंत्र में गोव का गोबर और मूत्र इधर उधर ना फेकने की आज्या कही हैं, किसी विशेष अस्थान में उनको अर्थार्थ गोबर को और मूत्र को शुरच्छित रखना चाहिए, क्योंकि ये उत्तम खाद है, जिससे धान, फल, फूल, साग आज उत्तम पैदा हो शक्ती है, इधर उधर नोकरानी फेक देगी और उससे बड़ी हानी होगी, ऐसी अवस्ता किसी भी ग्रहस्ती के घर में ना हो इसलिए ये आज्यादी है, गुबर और मूत्र इधर उधर फेक देना पाप है, ये पतन का हेतु है, ये पाप कोई ना करे, आग इसी प्रणाली के अनुसार आच्रन करने वाले को ही इसका दान करना चाहिए, तिरह हमें मंत्र में कहा है कि जो भोग पादार्थ गोव से प्राप्त होता है, उसका विचार दाता गोव का दान करने के शमय ना करें, क्योंकि उसको वो भोग अन्यरीती से भी प्राप्त होत यद कोई दाता दान देने के समय में ये विचार लावे की अरे मुझे तो इससे ये भोग मिलेगा और मैं इस भोग से ऐसे सुख प्राप्त करूंगा इसका दान करने से मुझे ये दुख उठाने पड़ेंगे कोई दाता ऐसे कंजूसी के विचार मन में ना लावे इस प्रकार विचार मन में लाने के से दान का सब महत्तो नश्ट हो जाएगा दान से जो उसकी उच्चता होती है वो इस प्रकार के विचार से समूल दूर होगी शुलावे मंत्र में फिर कहा है कि गोव तो ऐसे सापात्र ब्रहमनों का ही धन है गोव के स्वामी के पास तो वो तीन वर्स प्रयाप्त रहे उसके पश्चार वो शुबिद सतपात ब्रहमन को दी जाए योग ब्रहमन प्रात्ना करने के लिए ना आवे तो वैसे ब्रहमन को भूढ़ना चाहिए परन्तु कभी आयोग को दान देना नहीं आगे 21 मंत्र तक दान का ही महत्वर्णन किया है 22 मंत्र में बिद्वान ब्रहमण को गव का दान करना चाहिए ये बात फिर कही है सैक्लो आ बिद्वान मांगे तो उनको देनी नहीं चाहिए केवल बिद्वान ही दान लेने का अधिकारी है ये बात हर एक दान देने वाले को अस्मरण रखनी चाहिए इस तरह दान देते रहेंगे तो जगत का उद्धार होगा कूपात्र में दिये दान ही अधोगती करने वाले होते हैं आगे 23 मंत्र में बिशेश ही बल से कहा है कि यद कोई मनुष ऐसे बिद्ध्वान को दान ना दे कर अन अ बिद्वानों को देगा तो उसको बड़ा धुख होगा आगे की तीन मंत्रों में कहा है कि ब्रह्मण अगने आध देउताओं के उद्धेश से गव को ग्रत दुखधा आध की अखुतियाँ देते हैं और देउताओं का शंतोस करते हैं इसलिए उनको गोव दान करना चाहिए यद दान ना किया तो यजमान को बड़ा कष्ट भोगना पड़ेगा आगे 32 मंत्र में यही विशय कहा है छत्रिये की माता 33 मंत्र में कहा है कि गोव छत्रिये की माता है इसलिए छत्रिये को उचित है कि वो गोव को माता मान कर उष्का सतकार यथा योग करें गोव की यदि कोई मनुष्ट कष्ट देवे तो छत्रिये अपनी माता को कष्ट देने वाला समझ कर यथा योग दंड देवे आगे 33 मंत्र में अर्थार्थ सूतक की समाप्ति तक गोव का दान शुयोग ब्रह्मनों को देना चाहिए दान ना देने का भाव कोई भी मन में ना धारण करें दान देने से कल्यान ना देने से दुख होता है यहां वर्णन है इन मंत्रों में कई अस्थानों पर पौदान ना देकर जो शुयम अपने लिए गोव को पकाता है ऐसे वाक्ते जिनको बेदी की भासा का परिचे नहीं है वै इससे ऐसा अनुमान करेंगी कि गोव को पकाना अर्थार्थ गोमान्स पकाना ही यहां अभीष्ट है जो लोग ऐसा विचार मन में रखेंगे उनके विकल्प निरास के लिए यहां थोड़ा सा लिखने की आवशकता है बेद में लुप्त तदित सब्द प्रियोग होते हैं जिससे गोव शब्द गोव से उत्पन हुए पादार्थों का वाचक होता है अर्थार्थ वसा पचित का अर्थ गॉ से उत्पन दूद गरत दही चाच आदी पकाता है गोव दुग्ध से किया प्यास तयार करता है ऐसा है इसी प्रकार गो या वश के अर्थ जैसे दूद दही छाच गरत आदि पादार्थ हैं वैसे ही इस सब्द के अर्थ मान से रक्त हड़ी चमडा बाल गोबर गो मूत्र आदि भी हमारे विचार से दूद दही छाच गरत आदि अर्थ ही यहां लेना चाहिए पाठक इसक फॉन्चम अनुवाक में सात्मा प्रयाय और त्धिहत्रम मंत्र हैं इस संफूरण सुतक में कोउ की महिमा कही है और ब्हामण की गोउ कोई न चषीने ब्रहमणों को गोदान दी जाए जो ब्हामणों अर्थार्त बिद्वान ब्हामणों को सताते हैं उनकी गव चुरा कर ले जाते हैं उनके शरवश्य का नास होता है इत्यादी वर्णन है विसे यही होने से इस सूतक का विसेश असपश्टी करण करने की आवशकता नहीं है जो पाठक मंत्र का अर्थ पढ़ेंगे उनकी समझ में उनका आज से सहज ही आशकता है वर्णन कभी कलपना से पूंड है और उसी त्रिष्टी से यह सूतक देखना चाहिए